हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आज हम करेले की बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट और साथ में हेल्दी रेसिपी बनाएँगे। इसे बनाना फ्रेंड्स बहुत ही आसान है। ज़्यादातर हम करेले की जो सब्ज़ी बनाते हैं ना, उसको ज़्यादा तेल में फ्राई करनी पड़ती है ताकि इसका जो कड़वापन है वो निकल जाए। लेकिन आज हम बहुत ही कम तेल से करेले की सब्ज़ी बनाएँगे जो कि हेल्दी भी होगा, टेस्टी भी होगा और बच्चे भी बहुत पसंद से खाएँगे। तो चलिए फ्रेंड्स, हम सबका अपना चैनल recipe room में आप सभी का स्वागत करते हैं और रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम तीन चम्मच सरसों तेल डाल दिए हैं और एक चम्मच हम सौंफ डाल देंगे और थोड़ा सा आधा चम्मच से भी कम अजवाइन डाल देंगे। सबको अच्छे से चटकने देंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे ही फ्राई करना है, ये ध्यान रखना है। और आधा कप हम बेसन डाल देंगे और एक चम्मच भर के सूजी डाल देंगे। ये डालना बहुत ज़रूरी है, सूजी डालना ज़रूरी इसीलिए फ्रेंड्स कि इसका जो दाना दाना जैसे ये डालेंगे ना बेसन तो वो बैठ जाएगा, सो नहीं, एक चम्मच सूजी डालेंगे तो वो खिला खिला ही रहेगा उसमें जो भरेंगे हम। और इसको अच्छे से मीडियम टू लो फ्लेम पे भूनेंगे और अपने स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे और थोड़ी सी हल्दी डाल देंगे ताकि देखने में ये सुंदर लगे। और अपने स्वाद अनुसार हम मिर्च डाल देंगे। चाहे तो आप इसको स्किप भी कर सकती हैं। बहुत लोग ये करेले में मिर्ची पसंद नहीं करते हैं, इसीलिए आप हम डाल देते हैं, थोड़ा टेस्ट अच्छा है। और ऐसे देखिए ये थोड़ा सा इसको गरम करना है, ज़्यादा इसको नहीं फ्राई करना है। ये अच्छे से फ्राई हो गया है, एकदम दानेदार दिख रहा है। इसको हम ठंडा होने के लिए रख दिए हैं और इधर हम करेले को अच्छे से धो लेंगे। दो तीन पानी से अच्छे से धोना। ये जो करेले के बीज जो है ना फ्रेंड्स, चारों साइड में ऐसे गड्ढे गड्ढे जो है, इसमें थोड़ा सा गंदा सा फंस जाता है, मिट्टी रह जाता है, इसीलिए अच्छे से दो तीन पानी से धो लेना है। और इसके जो पूँछ है ना करेले के, इसको हम काटेंगे नहीं, ऐसे ही पूँछ वाला करेला बनाएँगे, बच्चे भी खुश होके खाएँगे। ऐसे ही बीच से चीरा लगा देंगे और ऐसे ही सारे को भर के रेडी कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स कैसे एकदम आराम से भरा रहा है। और इसका बीज भी नहीं निकालना है फ्रेंड्स, बीज निकाल देंगे तो कोई फ़ायदा नहीं है। ज़्यादातर लोग देखते हैं इसका चीरा लगा के बीज निकाल के बनाते हैं। एकदम न्यू रेसिपी है फ्रेंड्स, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। सारे को ऐसे ही भर लिए हैं और एक कुकर में एक गिलास पानी रख दिए हैं और एक कटोरी भी डाल दिए हैं ताकि ये जो करेले को हम भाप से पकाएंगे ना, नहीं तो डायरेक्ट डालेंगे तो पानी घुस जाएगा इसमें, इसीलिए सेपरेटर के साथ ऊंचा कर दिए हैं। चाहे तो आप कुछ भी रख दीजिए, थोड़ा ऊंचाई पे करेला डाल देना है और ऐसे ही हाई फ्लेम पे स्टीम आने तक पकाना है, पूरा एक सीटी नहीं लगने देना है। बस जैसे ही स्टीम बन जाए फिर आप बंद कर दीजिए, बस ये रेडी हो गया। देखिए ऐसे ही एक एक करके इसको निकाल लेंगे। और एक पैन भी गरम हो गया इधर हमारा और चार चम्मच हम तेल डाल देंगे। और इसमें वो जो भाप से पकाए थे करेला, उसको हम ऐसे ही सेलो फ्राई करेंगे। बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी है फ्रेंड्स, एकदम कम तेल में बना हुआ है ये। हाँ, और ये जब मैं बेसन भून रही थी ना, तो उसमें हम एक चम्मच भर के अमचूर भी डाली थी, वो मैं आपको बताना भूल गई थी। अमचूर डालना बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स। आप चाहे तो अमचूर यदि नहीं है आपके पास तो आप दो नींबू डाल दीजिए, उससे भी टेस्ट एकदम मस्त आएगा। मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। और देखिए तेल भी ज़्यादा नहीं लगा है इसमें, और धीरे धीरे ये फ्राई होते जाएगा। और ऊपर से थोड़ा सा हम हल्दी डाल देंगे और मिक्स कर देंगे, थोड़ा कलर अच्छा है। ऐसे ही पलटते जाएंगे इसको। देखिए फ्रेंड्स कितना सुंदर लग रहा है। आप ज़रूर एक बार इसे ट्राई कीजिए। आप तो डीप फ्राई करके तो बनाती ही होंगी ना फ्रेंड्स। एक बार आप ऐसे ही कुकर में मसाले के साथ रख दीजिए और बाद में इसको फ्राई कीजिए। एकदम बहुत ही कम तेल में बन के ये रेडी हो जाएगा। और इसे बनाना भी बहुत आसान है। अभी बारिश का भी मौसम चल रहा है, बाज़ार में खूब सारे करेले भी आ रहे हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान है। बहुत ही हेल्दी, यूनिक और टेस्टी रेसिपी बनके तैयार हुई है। इसे आप रोटी, पराठे, पूड़ी, चावल के साथ खाइए और इंजॉय कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.